हेलो फ्रेंड्स आइम यूर स्टडी मेट सारीका रमूला और आज हम करने वाले हैं सारे कॉंपुटिटिटिव एक्जाइम के लिए इंपॉर्टेंट विज्यान प्रेक्टिस सेट को तो फ्रेंड्स इस प्रेक्टिस सेट में मैंने 25 कुश्चिन बनाये हैं जो कि बहुत इं प्रेकास का विपर्तन प्रेकास का ब्यतिकरण तप्त भूमिका परावर्तन पून आंत्रिक परावर्तन ठीक है तो जो मरीची का होती है यह एक क्या होती है प्राक्रिक्टिक टूप से होने वाला एक ऑप्टिकल भ्रहम होता है जिससे क्या होता है कि जो प्रेकास की किरण वो दूर की वस्तुओं पर यह जो आकास की एक विस्ताबिक छभी होती है उसको उत्पन्न करती है ठीक है और उसके लिए वो सीधी जुपती है जिसका कारण क्या होता है पून आंत्रिक परावरतन होता है तो यह वाली जो घटनाय होती है मरीचिका की गर्मियों के टाइम मे अगर आप देखेंगे तो रिगिस्तान में जादा देखने को मिलता है साथ ही अगर आप हाई वे में और किसी एक स्ट्रेट सडक पे जाएंगे जहां पर सीधी सडक हो तो आगे आपको ऐसे जो घटना हो देखने को मिलेगी ठीक है तो मरीचिका का जो कारण है वो क्या है आंत्रिक परावरतन है। चले, next question है, विटेमिन E का राशायनिक नाम क्या है? जो विटेमिन E है, इसका राशायनिक नाम बताना है। पहला option है, रेटिनॉल, दूसरा है पाइरी डॉक्षिन, तीसरा है टोको फेरॉल, और चौथा है केलसी फेरॉल, तो इसका जो राइट आं जो मनुश्य के आंसु होते हैं उनमें कौन सा एंजाइम पाया जाता है इसमें ऑप्षिन है टाइलिन, लाइसोजाइम, एमाइलेस, ट्रिपसिन तो इसका जो राइट आंसर है वो है लाइसोजाइम तो मनुश्य के आंसु में कौन सा एंजाइम पाया जाता है लाइसोजाइ सर्वोत्तम की उत्तर जीविता जिसे बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन सर्वोत्ता की उत्तर जीविता के सिद्दान का प्रतिपादन किया था पहला उप्षिन है लेमार्क, दूसरा है डार्विन, तीसरा है मेंडल, चौथा है डेवरेग तो इसका जो राइट आंसर है वो है डार्विन, डार्विन ने ये सिद्दान दिया था कि प्रकिर्ति में जो सर्वोत्तम जो पावर्फुल होगा वही बचा रहेगा अंत तक जो कमजोर होगा वो क्या होगा खुद ही समाप्त हो जाएगा इसके लिए उन्होंने बहुत सारे एक्जैंपल भी दिये थे प्रूब करने के लिए इस थियोरी को तो आपको ये जब कुश्यन आता है और बहुत बारे कुश्यन आता है कि सर्वोत्तम की उत्तर जीविता का सिद्दान किस ने दिया था तो ये किस ने दिया था डार्वि चलिंगे, next question देख लेते हैं, hydrofide किन हें कहते हैं, hydrofide किन हें कहते हैं, पहला option है जलिय पौधे को, दूसरा है, जल रहित पौधे को, तीसरा है, जड रहित पौधे को, और चोथा है, इन में से सब ही, तो इसका जो right answer है वो है, जलिय पौधे को, ठीक है, जलिय पौदे को hydrophite कहते हैं और जो जलिय पौदे होते हैं इनमें जल में रहने के एक विशीस अनुकूलन छमता होती है जिसके कारण यह जल में उत्पन होते हैं यह पेड़ पौदे ठीक है जिनको कहते हैं hydrophite प्रिथिवी पर सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है चार अप्शन है एक है अलुमुनियम दूसरा आइरन तीसरा सिलिकॉन और चौथा कैल्सियम तो इसका जो राइट आंसर है वो है अलुमुनियम ठीक है फोटोग्राफिक फिल्म पर किस धातु की परत फोटो विक्षित करने के लिए किया जाता है इसमें चार अप्शन है एक है प्लेटिनम दूसरा मेगनेशियम तीसरा सिल्वर और चौथा है कॉपर तो इसका जो राइट आंसर है वो है सिल्वर ठीक है जो फोटोग्राफिक में फोटो को विक्षित किया जाता है जिस धातु की वज़े से वो है सिल्वर ब्रोमाई ठीक है तो बहुत बार ऐसे कुश्चन आया रहता है तो आपको आंसर देना है सिल्वर जब सिल्वर ब्रो एक सिल्वर नाइट्रेट ? ठीक है ? शिल्वर नाइट्रेट क्या है ? स्याही है जिसका प्रियोग मद्काता कि उंगली में किया जाता है ठीक है निशान और दूसरा जो फोटो जो फोटो ग्रेफिक फिल्म को , फोटो 好 विक्सित कहने के लिए किया जाता है वो THE silver bromide ठीक है next question है सबसे भारी धातु कौन सी है सबसे भारी धातु को बताना है पहला option है lithium, osmium loha या copper तो इसका right answer है osmium और इसका रासायनिक संकेत होता है OS next question है और ये भी बहुत important है black box एक electronic उपकरण है जो विमान के पिछले हिसे में लगा होता है या किस रंग का होता है ठीक है जो black box बना होता है हवाई जाज में वो किस रंग का होता है ये बताना है तो इसमें option है black, सफेद, लाल, नारंगी यानि orange इसे कहते हैं नारंगी को तो इसका जो right answer होगा वो क्या होगा औरेंज यानि नारंगी जो black box होता है वो काफी मजबूत material से बनाया होता है जो कि आसानी से नहीं तूटता है और जब कोई ऐसी घटना होती है जैसे plain crash होते हैं तो उसका reason क्या है वो इसी black box से पता किया जाता है जब बाद में उसको ढूड़ा जाता है तो reason भी यही से पता चलता है तो इसका color कैसा होता है नारंगी होता है ठीक है चली next question है सूर्य की उर्जा का श्रोत क्या है जो सूर्य से उर्जा प्राप्त हो रही है उर्जा जो सूर्य में है उसका श्रोत क्या है पहला option है नाभी की सनलयन दूसरा है नाभी की विखंडन तीसरा है यांत्रिक उर्जा और चौथा है चुम्ब की शक्ति तो इसका जो right answer है वो क्या है नाभी की सनलयन बहुत बारी question आता है और बच्चे जादा तर इसको क्या कर देते है नाभी की विखंडन कर देते है लेकिन इसका right answer क्या हो जाएगा सूर्य की उर्जा का श्रोत है नाभी की सनलयन चले next question है ये भी बहुत important है प्रतिकिरिया के बराबर वो विप्रीत दिशा में एक प्रतिकिरिया होती है यह है आपको बताना है पहला option है न्यूटन का गती विशयक प्रथम नियम न्यूटन का गती विशयक दुतिय नियम न्यूटन का गती विशयक दुतिय नियम या उप्रोक्त कोई नहीं तो इसका जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा option C Newton का गति विश्यक नियम जो क्या है किरिया प्रतिकिरिया का नियम है ठीके इसलिए क्या statement है ये प्रतिकिरिया के बराबर वो विप्री दिशा में एक प्रतिकिरिया होती है इसे हम क्या कहते हैं किरिया प्रतिकिरिया का नियम जो कि न्यूटन का तृतिय नियम है चलिए जो प्रतम गतिक नियम है जड़त्व का नियम और दूसरा है समवेग का नियम और तीसरा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम नेक्स्ट क्विश्टिन है द्रव से वास्प में पदार्थ के अवस्था परिवर्तन को कहते हैं जब द्रव वास्प में परिवर्तित हो जाती है तो इस अवस्था को क्या कहते हैं पहला option है गलन, दूसरा वास्पन, तीसरा क्वथनांग और चौथा इन में से कोई नहीं तो इसका right answer क्या हो जाएगा वास्पन ठीक है वास्पन की जो प्रकिरिया होती है वो कैसे होती है द्रब का वास्प में परिवर्तन होना ठीक है चली next question है बहुत important है और बहुत easy लगत जो आने वाला है तो हमेशा इसको गलती करके आते हैं almost ठीक है question है रिन आविशित आयन कहलाता है ठीक है वो आवे वो आयन जो क्या है रिन आविशित जिस पर माइनस होते हैं चार्ज पहला option है केटायन दूसरा एन आयन तीसरा कैथोर और डी अनोर तो इसका right answer क्या हो इसको दिहान रखेंगे हमेशा चलिए next question है baking soda का रासायनिक नाम है जो baking soda है उसका रासायनिक नाम बताना है baking soda को मीठा soda और खाने वाला soda भी कहा जाता है खाने में प्रयोग किया जाता है इसलिए question बार बार पूछा जाता है और लगभग देखेंगे आप जो question बनते हैं ज जिसे मीठा soda या खाने का soda कहा जाता है उसका रासायनिक नाम पूछा गया है इसमें option है sodium hydroxide, sodium bicarbonate, sodium chloride यह silver bromide तो इसका right answer क्या हो जाएगा sodium bicarbonate क्या है baking soda का रासायनिक नाम है चलिए next question है अंडे का बाहिक होल यानि एक शेल मुख्यता किसका होता है किस से बना होता है अंडे का बाहरी जो कबर होता है किस से बना होता है पहला option है calcium carbonate दूसरा है calcium bicarbonate तीसरा है calcium phosphate है कहलाता है जन संख्या का अध्यन कहलाता है पहला अप्शन है जीवास्म बिग्यान दूसरा है कार्टोग्राफी तीसरा है जियोग्राफी और चौता है डेमोग्राफी तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा डेमोग्राफी हो जाएगा जिसको हम जन संख्य की कहते हैं जन अधिक्तम पोशन तत्व रक्त में कहां से अवशोसित किये जाते हैं, ऑप्शन है बड़ी आंत, दूसरा अप्शन है मुह, तीसरा है छोटी आंत, और चौथा अप्शन है गले से, तो उसका जो राइट आंसर होता है वो है छोटी आंत, स्मॉल इंटस्टाइन से क्या होता ह है जो बलड होता है सबसे जादा पोशक्तत तो वहीं से उशोसित करता है चले, नेक्स क्विशन है और यह भी करेंट का टॉपिक है और इंपोर्टेंट है देख लेते हैं, डॉक्टर दिलीप महाल नोविश को किसकी खोज के लिए पद्म विभूशन सम्मान 2023 दिया जाए ठीक है यहां पर डबल हो गया है तो किसके लिए उनको 2023 में आज के दिन 26 जन्वरी के लिए जो मिल रहा है उनको पद्म विभूशन दूसरा जो सबसे उच्च सम्मान है अमारे देश का तो वह उनको आज मिलने वाला है तो किसकी खोज के लिए मिलने वाला है यह कुशन है ओप्शन है और दूसरा है चे चक तीसरा है मलेरिया और चौथा है कोविट ठीका तो इसका राइट आंसर क्या है और खोज के लिए वही और जो बच्चों को बड़ों को जब उनकी लूज मुशन की प्राबलम होती है तो बेसिकली तब दिया जाता है या उल्टी में तो और आसी कंडेशन में जब बॉड़ी में पानी की कमी हो जाती है तो उस पूरा करने के लिए और आरस का गहोल दिया जाता है तो पानी में मिलागी जिसे पिया जाता है इसी और आरस की खोज के लिए डॉक्टर दिलीब महालोविश को पदम भीभूशर से सम्वानित किया यहीं पर मैं आपको बता दू जो ORS का पूरा नाम है वो है Oral Rehydration Solution क्या है Oral Rehydration Solution इसका पूरा नाम है ठीक है चलिए नेक्स्ट कुशन देख लेते हैं पेपसीन है एक ठीक है नेक्स्ट कुशन क्या है पेपसीन है एक हार्मोन, विटमिन, एंजाइम और खनीश तो जो पेपसीन है यह एक बहुत इंपोर्टन एंजाइम है जिसका काम क्या है कि भोजन में जो प्रोटीन होता है उसको तोडने का यानि उसको पचाने का काम करता है यह एंजाइम ठीक है अब बहुत बार एक्जाइम में पूछा जाता है कि पेपसिन क्या है ये इसका काम क्या है तो पेपसिन एक एंजाइम है और दूसरा कि जो भोजन में जो फूर्ड में हमें प्रोटीन रहता है उसको तोड़ने का उसको डाइजेस्ट करने का काम होता है इस एंजाइम पहला है option हिर्दय, हार्ट, फेपड़े, लंग्स, किड्नी है और मस्तिस, चार इसमें option दिये गए हैं, राइट आंसर आपको बताना है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है मस्तिस, बाकी सब ट्रांस्प्लांट हो सकते हैं, प्रत्यारोपित हो सकते हैं, लेकिन मस्तिस का प पहुरे कोईले के नाम से क्या जाना जाता है, यह option में दे गए हैं, आपको बताने हैं, पहला option है, पीत, दूसरा है, लिगनाइट, तीसरा है, बिटुमिनस, और चौथा है, एंथरसाइट, तो इसका राइट आंसर क्या होता है, लिगनाइट, लिगनाइट को ब्राउन चार आप्शन है, छेतरे फल अधिक होने से दाव दिक हो जाता है, तीसरा option है, दाव छेतरफल में कोई संबंध नहीं है, और चौ था आप्शन है, उपरोक्त सभी, तो इसका जो राइट आंसर है, ओपशन A, छेतरफल अधिक होने से दाव पंग हो जाता है, ठीक है, यह understood तो कम हो जाता है और अगर च्छेत्र फल अधिक लगता है यह एपको द्यहान दिये सुद्णा यहां किसी बीज कील को दिवार पर में लगाते हैं न मैं भी strip जाती है और वह बाद में अगर नइनाम नो को लेटने की सलाह इसलिए दी जाती है कि जब छेत्रफल अधिक होगा तो दाब कम होने की वज़े से वो डूबेगा नहीं दल-दल में ठीक है चलिए next question है वह बैग्यानिक जिसने रेडियम की खोचकी बहुत easy question है बहुत बार पूछा जाता है ठीक है रेडियम की खोचकी option है आपके पास Franklin, Madam Curie, Irene Curie और John Dalton तो इसका जो right answer है वो है Madam Curie Madam Curie पहले ऐसी बैग्यानिक है जिनको भौतकी और रसाइन विज्ञान दोनों का नोबल पुरुषकार प्राप्त हो चुका है ठीक है यह आप खासिया देखे मैडम क्यूरी की कि दोनों subject की यह जानने वाली है और दोनों में इनको नोबल पुरुषकार प्राप्त हुआ है चलिए next question देख लेते हैं अमल वर्षा में साधहरन तया निम्न में किसकी अधिकता होती है यह आपको बताना है जनरली जो acid rain होती है उसमें सबसे जादा किस अमल किस acid की प्रधानता होती है पहला option है carbonic अमल दूसरा है hydrochloric अमल तीसरा है nitric अमल और चौता है sulfuric अमल तो इ उस time पे धरती पर गिरता है ठीक है चलिए next question देख लेते हैं MRI बहुत बार आप लोगोंने नाम सुना हो गई जब भी कोई चिकित्सा का परामर्स लेने doctor के पास जाते हैं तो इसके check-up के लिए बोला जाता है तो आपको बताना है जो MRI है इसका पूरा नाम क्या है ठीक है option Magnetic Resonance Imaging दूसरा है Magnetic Research Selection Imaging तीसरा है Magic Resonance Imaging और चौथा है इनने से कोई नहीं तो इसका जो right answer है वो है option A Magnetic Resonance Imaging इसे कहते हैं ठीक है किसे MRI को ठीक है आप लोगों के क्या करना है कि इन सारे question को अच्छे से देखना है जो-जो question आते है easy है ओके लेकिन जो question नहीं है उनको नो-डाउन करते रहे और जो हम practice set ला रहे हैं आप उनको सारे देखे solve करते रहे हैं मिलते हम next video में तब तक के लिए धन्यवादे